हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे यदि आपने आधार ऑपरेटर कम सुपरवाइज़र के लिए एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया है और जब अब आप वहां पर अपना एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो आपको अपने एडमिट कार्ड की आवश्यकता पड़ती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने आधार ऑपरेटर कम सुपरवाइज़र के एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि आप आधार ऑपरेटर कम सुपरवाइज़र का एडमिट कार्ड कैसे निकाल सकते हैं। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाली इसी तरह की नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके लिए आप सबसे पहले अपने लैपटॉप में गूगल क्रोम ओपन करेंगे। आप यहाँ सर्च में लिखेंगे N S E I T log in. Log in लिखने के बाद आप इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। आप यहाँ आधार ऑपरेटर एग्जाम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके भी इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। यूजर आईडी में आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। जब आपने अप्लाई किया था तो वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था, वह रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ पर डालेंगे और नीचे आप अपना पासवर्ड डालेंगे जो आपका पासवर्ड है, और आप यहाँ साइन इन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। आप यहाँ पर व्यूज़ पे क्लिक करेंगे। व्यूज़ पे क्लिक करने के बाद आपका जो एडमिट कार्ड है उसकी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा यहाँ पर फ़ोटो आ चुका है और मेरी यहाँ पर सभी डिटेल आ चुकी है जो मैंने फिल की थी जब मैंने अप्लाई किया था आधार एग्जाम सर्टिफिकेट के लिए। इसके बाद आप यहाँ कंट्रोल पी कर देंगे। कंट्रोल पी करने के बाद आप यहाँ प्रिंट पे क्लिक कर देंगे। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद आपका जो एडमिट कार्ड है वह प्रिंट होकर आपके सामने आ जाएगा। इस तरह आप बड़े आसान तरीके से आधार ऑपरेटर कम सुपरवाइज़र का जो है एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। यदि आप यहाँ पर देखना चाहते हैं कि आपका आधार ऑपरेटर सुपरवाइज़र का एग्जाम देने के बाद आपको कैसा सर्टिफिकेट प्राप्त होगा तो आप यहाँ सैंपल सर्टिफिकेट पे क्लिक कर देंगे। सैंपल सर्टिफिकेट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसा आपको यहाँ पर अपना सर्टिफिकेट मिलेगा आधार सुपरवाइज़र एग्जाम देने के बाद। दोस्तों, यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी।